हेलो फ्रेंड्स, मैं सचिन आप सभी का यूट्यूब चैनल pkssachin में स्वागत करता हूं। आज इस वीडियो में हम देखें कि हम एंड्रॉयड फ़ोन को जीपीएस डिवाइस की तरह कैसे यूज़ कर सकते हैं। वह इसके द्वारा हम अपने फ्रेंड, रिलेटिव या फैमिली मेम्बर की करंट लोकेशन देख सकते हैं। वह हम ओल्ड टाइम हिस्ट्री देख सकते हैं कि वह किसी भी समय कहाँ पे थे और उन्हें वहाँ पे जाने के लिए कौन से रास्ते का यूज़ किया। इसके लिए आपके फ़ोन पर एप्लीकेशन होनी चाहिए गूगल मैप्स। अगर ये एप्लीकेशन अपडेट भी नहीं है तो भी आपका ये फंक्शन काम नहीं करेगा। अगर आपको ये एप्लीकेशन अपडेट करनी हो या इंस्टॉल करनी हो तो आप प्ले स्टोर को ओपन कर लीजिए। यहाँ पे सर्च बटन पे गूगल मैप्स टाइप करके सर्च करिए। आपको यहाँ एप्लीकेशन दिखाई देने लगी जिसमें लिखा है मैप्स नेविगेशन एंड ट्रांजिट। ये गूगल कंपनी की हो, ये आप ध्यान दे दीजिएगा। उसके नीचे गूगल आईएनसी लिखा होगा। अगर आपके एंड्रॉयड फ़ोन पे ये एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं है तो आप इंस्टॉल बटन पे क्लिक कर दीजिएगा। अगर आपके मोबाइल पे ये एप्लीकेशन पहले से इंस्टॉल है तो अपडेट का ऑप्शन आ रहा होगा, तो आप उस पर क्लिक करके सॉफ्टवेयर को अपडेट कर दीजिएगा। जब ये सॉफ्टवेयर अपडेट और इंस्टॉल हो जाए तो मैप्स आइकन पर क्लिक करके इसको ओपन कर लीजिए। अब आपको यहाँ ऊपर लेफ़्ट साइड में तीन डैश दिखाई पड़ रहे हैं, इस पर क्लिक करिए। अभी आपका सैटेलाइट व्यू पे है, आप कोशिश करिएगा इसको सैटेलाइट पे क्लिक करके सैटेलाइट व्यू से आप इसको हटा दीजिए। फिर आप ऊपर लेफ़्ट साइड में जो तीन डैश हैं उस पर क्लिक करिए। आपको एक ऑप्शन आएगा योर टाइमलाइन, आप इस पर क्लिक करिए। अब आपको ऊपर एक बटन दिखाई पड़ेगा जिस जो कैलेंडर की तरह दिख रहा होगा, आप इस पर क्लिक करिए। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो कैलेंडर ओपन हो जाएगा। आपको जिस भी डेट का आपको टाइमलाइन देखनी हो उस डेट पे क्लिक कर दीजिएगा। उस डेट में वो एंड्रॉयड फ़ोन जहाँ जहाँ गया होगा वो लोकेशन उसकी बन के आ जाएगी। अगर आपको कोई और डेट का देखना हो तो फिर से कैलेंडर बटन पर क्लिक करिए। आप वो डेट सेलेक्ट कर लीजिए। आपको उस डेट का टाइमलाइन दिखाई देने लगेगा। ऐसे ही आप अपने कंप्यूटर में भी किसी भी एंड्रॉयड फ़ोन की टाइमलाइन को ओपन करके देख सकते हैं। आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि इसमें आखिरी में मैं आपको बताऊंगा कि आप एक ही मेल आईडी को मल्टीपल मोबाइल में कैसे लॉगिन कर सकते हैं। अपने कंप्यूटर पर किसी भी एंड्रॉयड फ़ोन की टाइमलाइन को ओपन करने के लिए गूगल क्रोम को ओपन करिए। यहाँ पे वेबसाइट टाइप करिए Google dot com slash maps slash timeline.
यहाँ पे आपने एंड्रॉयड फ़ोन पे जिस ईमेल आईडी के थ्रू लॉगिन किया हो, वो जीमेल की आईडी और पासवर्ड के थ्रू आप उस पर लॉगिन हो जाइए तो आपका एंड्रॉयड फ़ोन की टाइमलाइन यहाँ पे दिखाई देने लगेगी। यहाँ आपको कई ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं जिसमें ईयर, मंथ, डे व उसके आगे चार्ट बटन दिया गया है। आप उस पर क्लिक करके किसी भी तारीख की टाइमलाइन देख सकते हैं। जब आप चार्ट बटन पर क्लिक करेंगे तो वहाँ आपको कई बार्स दिखाई पड़ेंगे। इन बार्स का मतलब है कि आपका उस तारीख में टाइमलाइन बना है। जब किसी भी बार पर क्लिक करेंगे तो उस तारीख की टाइमलाइन आपको दिखाई देने लगेगी। यहाँ आप देख रहे हैं मुझे रूट दिखा रहा है कि मैं उस तारीख में एंड्रॉयड फ़ोन के साथ कहाँ पे गया था। एकदम सही टाइमलाइन के लिए ज़रूरी है कि आपके मोबाइल फ़ोन पर इंटरनेट चल रहा हो और जीपीएस ऑन हो। आपको अपने फ़ोन पर टाइमलाइन बनाने के लिए एक बार इस फंक्शन को ऑन करना पड़ता है। इस फंक्शन को ऑन करने के लिए अपने एंड्रॉयड फ़ोन पर मैप सॉफ्टवेयर को ओपन कर लीजिए, योर टाइमलाइन को ओपन कर लीजिए, तब आपको एक ऑप्शन दिखाई पड़ेगा साइन इन। आप इसमें साइन इन बटन पर क्लिक करके अपनी जीमेल आईडी के थ्रू लॉगिन कर दीजिए और योर टाइमलाइन को टर्न ऑन कर दीजिए। फिर आपकी टाइमलाइन ऑटोमेटिक इंटरनेट पर सेव होना चालू हो जाएगी। आप इस ईमेल आईडी के अलावा भी कोई और जीमेल आईडी को इसमें ऐड कर सकते हैं। किसी और जीमेल आईडी को ऐड करने के लिए आप योर टाइमलाइन पर क्लिक करिए, फिर अपनी ईमेल आईडी पर क्लिक करिए। जब आप अपनी ईमेल आईडी पर क्लिक करेंगे तो आपको दो ऑप्शन दिखाई पड़ेंगे, ऐड अकाउंट और मैनेज अकाउंट। आप किसी भी ऑप्शन का यूज़ करके अपनी ईमेल आईडी को इसमें ऐड कर दीजिए। फिर आपकी उस ईमेल आईडी पर भी आपकी टाइमलाइन अपडेट होना चालू हो जाएगी। अगर आपने यूट्यूब चैनल pkssachin को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको ज़रूर सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें। आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। लाइक करने के लिए नीचे लाइक बटन पर क्लिक करें। अगली वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे चेक कर सकते हैं कि आप अपने एंड्रॉयड फ़ोन पर किस किस ईमेल आईडी से लॉगिन कर चुके हैं, वह आप अपने व्हाट्सएप और कॉन्टैक्ट्स का बैकअप अपनी ईमेल आईडी पर कैसे ले सकते हैं, वह आप अपना फ़ोन किसी को सेल करते हैं या यूज़ करने के लिए देते हैं तो आपको क्या क्या चीज़ें चेक करनी चाहिए। इसलिए आप वीडियो के नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आप लेटेस्ट टेक्नोलॉजी से अपडेट रह सकें।